Hello my dear students, good morning, how are you all? Our today's subject is Hindi और हिंदी में आज हम लोग स्वर पढ़ेंगे चुर्ण ये आप जो देख रहे हैं ये स्वर हैं और इनको अगर हम काउंट करें तो ये 13 है हमारे हिंदी में कितने स्वर होते हैं? 13 तो आज हम लोग स्वर पढ़ेंगे और सबसे पहले आज हम पढ़ेंगे अ और अ से शुरू होने वाले सभी अक्षरों को भी देखेंगे तो कम चिर्ण लेट्स लेर्न तो तिस इस अ ये क्या है? ये है हमारा अक्षर अ ये स्वर का सबसे पहला अक्षर है हम देखेंगे अ से क्या है? अनार जिसे पॉमोग्रानिट भी कहते हैं अ से अजकर यानि पाइफन आप उपने देखा अजकर असे अद्रक ममी दालती है ना खाने में अद्रक मतलब चिंजर असे अचार सबको पसंदेना अचार असे अमरूद सबने खाया है मीठा मीठा बुआवा अमरूद असे अचकन यानि की कोट लॉंग कोट असे अखरोट वालनट सबको पसंदे वालनट असे अकबार यानि न्यूस पेपर सो चुरूद हम लोग देखेंगे हमने क्या क्या पढ़ा असे अनार अजकर अद्रक अचार अमरूद अजकन अखरोट और यूद यहाद। अजकर आपढ़ा क्या पर शियंके यूद अजकर भी स्पेर पर अल्ट किरोट किरोट से अगर क्यूद लूद पड़ा है अब हम इसको अपनी कॉपी में लिखेंगे तो हम कैसे लिखेंगे हम सब ने पड़ा है small curves सीखाता ना मैंन से so first of all आपको अपना लाइन से small curve बनाना है make a small curve then again join another curve make a sleeping line आपको बीच में से sleeping line खिशना है and then standing line all right so aise हम बनाएंगे a again make a small curve then join it with another curve draw a sleeping line then draw a standing line so this is our a once again we will write make a small curve then again join it with a big curve make a sleeping line then make a standing line and children your a should touch the lines all right up a lines में touch होना है so like this you have to write the whole page write very neatly okay thank you Charunba bye